नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को इस वीडियो को बनाने का मकसद बता देता हूं कि जब से kaushal rojgar nigam ने ज्वाइनिंग लेटर भेजने स्टार्ट किए हैं तो उसमें टर्म एंड कंडीशन जो जॉब की रख रखी हैं उनको देखकर कुछ कैंडिडेट बोल रहे हैं कि ऐसे kaushal rojgar nigam का क्या फ़ायदा है, ऐसे तो बहुत परेशानी होगी, इस तरह से कैसे नौकरी की जाएगी। तो इस रोजगार निगम को बनाने के क्या कुछ फ़ायदे हैं और क्या कुछ नुकसान है, इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी मैं आपको एक एक पॉइंट पर बात करेंगे। ठीक है, तो आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले तो वो लोग मेरी वीडियो से सौ प्रतिशत सहमत होंगे जो फिलहाल किसी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर काम कर रहे हैं, सरकारी विभाग में या ठेके पर काम कर रहे हैं जैसे भी, या फिर कभी उन्होंने काम किया है। तो सबसे पहली जो मुख्य जो परेशानी होती है kaushal rojgar nigam, उसी का सॉल्यूशन है कि समय पर जो है सैलरी सुनिश्चित करेगा आप लोगों की। जब भी कोई कर्मचारी काम करता है ठेके पर या फिर कॉन्ट्रैक्ट पर तो छः छः महीने, सात सात महीने या दो तीन महीने तो बहुत सी नॉर्मल बात है कि उनको समय पर सैलरी नहीं दी जाती, उनको परेशानी रहती है सबसे बड़ी सैलरी की। समय पर सैलरी ना मिलना एक बहुत बड़ी परेशानी है जिसकी खबरें हम आप लोगों को हर रोज़ दिखाते हैं वीडियो के माध्यम से, जो अपनी जो हमारा एक सेशन चलता है मुख्य खबरों का। ठीक है, तो किस तरह से उसका सोल्यूशन होगा वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि जो सात तारीख है, ठीक है, तो सात तारीख का जो है उसको फिक्स किया गया है kaushal rojgar nigam के द्वारा, सात तारीख तक कर्मचारी की सैलरी देनी होगी डिपार्टमेंट को। ठीक है, और वरना उस पर क्या है जुर्माना लगेगा पचास रुपये पर डे के हिसाब से। तो सबसे पहला जो सोल्यूशन हुआ क्या है कि आपको सैलरी समय पर मिलेगी। इसके बाद क्या है, सैलरी आपको पूरी मिलेगी। अब एक बड़ी परेशानी ये होती है कि जब आप काम कर रहे होते हो तो dc rate के हिसाब से तो हो सकता है आपकी सैलरी पंद्रह हज़ार सोलह हज़ार बनती है, लेकिन आपको दी जाती है सात हज़ार रुपये, आठ हज़ार रुपये। तो आपकी जो आधी सैलरी है वो तो आपकी जो ठेकेदार है या फिर जो आपकी एजेंसी है जिसके थ्रू आप लगे हुए वही खा जाते हैं। कहीं पर आप लोगों की कोई सुनवाई हो नहीं पाती और वो परेशानी लगातार बनी रहती है, और जब आवाज़ उठाते हैं तो कर्मचारियों को हटा दिया जाता है। तो ये भी एक kaushal rojgar nigam का फ़ायदा है कि आपकी सैलरी पंद्रह हज़ार है, सोलह हज़ार है, अठारह हज़ार या बीस हज़ार है, कम से कम आपको पूरी सैलरी मिलेगी। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं डिपार्टमेंट को, ये मैंने आप लोगों को बताया है, अगर आपकी सैलरी लेट होती है तो उस डिपार्टमेंट को पचास रुपये पर डे के हिसाब से जुर्माना लगेगा। ठीक है, तो उस जुर्माने के जिम्मेदार वहाँ के अधिकारी होंगे, तो कोई नहीं चाहेगा कि उसकी वजह से, एक कर्मचारी की वजह से भाई हमारे जो डिपार्टमेंट को हमें जुर्माना देना पड़े। नेक्स्ट देख लेते हैं, सरकार द्वारा निर्धारित सभी छुट्टियां मिलेंगी। ठीक है, अभी क्या हाल है आप लोगों को पता है कई बार कि भाई जो सरकारी छुट्टियां होती हैं नियमों के विरुद्ध जाकर भी कर्मचारियों से काम करवाया जाता है, समय से ज़्यादा काम करवाया जाता है, या फिर कई बार तो ऐसी शिकायतें भी आते हैं ठेकेदार या फिर किसी कर्म अधिकारी, बड़े अधिकारी के घर पर अपने उस कर्मचारी को भेज देता है, वहाँ पर उससे काम करवाता है, जो काम उसके मतलब लायक नहीं है, यानी कि जिसके लिए वो नहीं लगाया गया, उससे वो भी काम लिया जाता है, ठीक है। तो ऐसी समस्याओं से भी निजात मिलेगा और आप लोगों को जो निर्धारित छुट्टियां होती हैं सरकार की, वे सारी की सारी छुट्टियां मिलेंगी, ठीक है, उनका लाभ आप लोगों को दिया जाएगा। इसके बाद एक जो सबसे बड़ी समस्या ले आती है, कर्मचारी का पीएफ नहीं काटा जाता है, ठीक है। हालांकि सरकार का नियम है कि भाई एक जैसे पंद्रह हज़ार सोलह हज़ार रुपये के अगर आसपास सैलरी हो जाती है तो उसमें से पीएफ कटना लगभग कॉमन सी बात होती है, कटना शुरू हो जाना चाहिए। लेकिन न तो ठेकेदार और न ही एजेंसियां काटती हैं और उस पैसे को वो स्वयं ही खा जाती हैं। और कितने बड़े बड़े घपले पिछली बार हमने आप लोगों को अपनी वीडियो में दिखाए हैं, भाई करोड़ों रुपए का जो पीएफ है वो एजेंसियां या ठेकेदार डकार गए हैं और उनका कोई अता पता नहीं है। तो इसमें आप लोगों को पीएफ की सुविधा मिलेगी, ये आप लोगों का बहुत ही अच्छी सुविधा होती है, इसमें आप लोगों को बेनिफिट ही मिलता है कुछ ना कुछ, ठीक है। इसके बाद ईएसआई की जो सुविधा होती है, मेडिकल जो सुविधा होती है, वो तो मोस्टली कर्मचारियों को मिलती ही नहीं है जो ठेके पर काम करते हैं या फिर कॉन्ट्रैक्ट पर हैं। तो आप लोगों को ये जो सुविधा मिलती है मेडिकल की, ये भी मिलेगी, तो इसका भी फ़ायदा आप लोगों को मिलेगा। एक अच्छी जो सुविधाएं होती है कर्मचारी को मिलनी चाहिए, वो तो कुछ मिलती ही नहीं है, उनको तो सब ठेकेदार या एजेंसी ही खा जाती हैं। तो आपको जो मुख्य सुविधाएं हैं वो यहाँ पर मिलेंगी, तो ईएसआई की सुविधा मिलेगी, मेडिकल सुविधा मिलेगी। और दूसरी बात, ये जो परेशानी फिलहाल भी चली हुई है, ठीक है, आपके अनुभव का पूरा रिकॉर्ड रहेगा, सर्टिफिकेट के लिए परेशान नहीं होना पड़ेगा। सबसे मुख्य बात है, आज जो कैंडिडेट पहले पुराने कैंडिडेट हैं भाई, वो कि कहीं पर उन्होंने काम किया था, आज जो kaushal rojgar nigam में registration करवाना चाह रहे हैं तो उनके जो डिपार्टमेंट है उनको अनुभव प्रमाण पत्र, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट ही नहीं दे रहा है, ठीक है, या फिर उनके सीनियर अधिकारी उनकी सुनवाई ही नहीं कर रहे हैं। तो अब जब आप kaushal rojgar nigam के थ्रू अगर आप लोग काम करेंगे तो आप लोगों का एक प्रॉपर रिकॉर्ड रहेगा, कितने साल कहाँ पर कितना काम किया है, ठीक है। तो आपको कहीं पर भटकने की ज़रूरत नहीं है, कहीं से सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत नहीं है, किसी को देने की ज़रूरत नहीं है। उसी डिपार्टमेंट ने नौकरी लेनी है और उसी के पास सारा रिकॉर्ड अपने आप अपडेट होता रहेगा, ठीक है। तो ये सबसे मुख्य बात इसमें आई है। इसके बाद ठेकेदार या फिर कंपनी की जो मनमानी है वो सहन नहीं करनी पड़ेगी। वे ठेकेदार बगैर किसी नोटिस नोटिस के, कंपनी बगैर किसी नोटिस के निकाल देती है। आप लोगों को पता नहीं होता कि कल सुबह का ड्यूटी आप लोगों को पूरी आपकी जाएगी या नहीं जाएगी। तो ये जो मनमानी है, ठीक है, ये इनकी जो आपको सहन नहीं करनी पड़ेगी। आपको पता होगा कि आपकी जॉब कितने तारीख तक है, यानी कि एक साल की है, दो साल की है, आप उसके हिसाब से मेंटली प्रिपेयर रहेंगे, ठीक है, ये अत्याचार नहीं होगा। इसके बाद जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि बगैर नोटिस के नहीं निकाला जाएगा। अगर बाई चांस कोई डिपार्टमेंट kaushal rojgar nigam में लगने के बाद भी आपको निकालता है तो प्रॉपर एक नोटिस नोटिस होगा, उसकी एक प्रक्रिया होगी, किस कारण होगा उसमें बताया जाएगा किस कारण से ये सारी चीज़ें यहाँ पर हो रही हैं, ठीक है।
दूसरा एक और बहुत बड़ी समस्या है ये भी, आजकल जो ठेकेदार की के अंडर में जो नौकरियां लगती हैं, ठेकेदारी की जो नौकरियां होती हैं, उनके लिए भी पैसे देने पड़ते हैं, ठीक है। कई जगह तो ऐसी ऐसी शिकायतें भी आती हैं कि हर छः महीने सात महीने बाद ठेकेदार कर्मचारी के सामने आकर खड़ा हो जाता है, इतने रुपए दीजिए वरना आपकी नौकरी गई है, ठीक है। तो दस हज़ार रुपये दे दीजिए, पंद्रह हज़ार रुपये दे दीजिए, वरना आपकी नौकरी से आपको हाथ धोना पड़ेगा। तो इस तरह की समस्या समाप्त हो जाएंगी। मेरिट के आधार पर आप लोगों को इसमें नौकरी मिलेगी। रिश्वत की जो परेशानी है, बार बार आपको रिश्वत देकर लगना पड़ता है। जो एक टेंडर खत्म हो गया, अगले टेंडर में अगर आप लोगों को अपनी जॉब पानी है तो भी आप लोगों को अलग से फिर उसको रिश्वत देनी पड़ती है। तो ये सारी की सारी समस्याएं यहाँ पर समाप्त हो जाएंगी। मेरिट बेस पर आप लोगों को जॉब इसमें मिलेगी, ठीक है। इसके बाद और अभी भी ये परेशानी चली हुई है कई सारे डिपार्टमेंटों में कि अभी तक सारे डिपार्टमेंट kaushal rojgar nigam पर रजिस्टर्ड नहीं हुए हैं, ठीक है। सभी के जो registration नहीं हो पा रहे हैं सभी कर्मचारियों के, बहुत सारे कर्मचारी संघर्ष कर रहे हैं कि हमारा भी registration करवाया जाए, ठीक है। लेकिन आज नहीं तो कल दोस्तों, धीरे धीरे, अभी तो स्टार्टिंग है ये, पाँच साल दस साल पंद्रह साल, जैसे जैसे किसी चीज़ की स्थापना हुई है तो आगे चलकर धीरे धीरे सारी चीज़ें जुड़ती जाएंगी, तो आगे चलकर ये चीज़ और ज़्यादा सुविधा देगी और बेनिफिट इसका बढ़ता ही जाएगा। तो इसमें एक स्थापना हुई है और उसका आगे चलकर ज़्यादा लाभ मिलने की पूरी पूरी उम्मीद है, ठीक है। इसके बाद कई और लाभ देख लेते हैं। इसमें आपको टी ए डी ए की भी सुविधा मिलेगी। अगर किसी कर्मचारी का कोई ऐसा काम है जिसमें उसको सरकारी काम से ट्रैफिक में जाना पड़ता है, ठीक है, कहीं पर इधर उधर उसकी आने जाने की ज़्यादा खर्चा होता है, तो उसको वो जो खर्च है वो भी दिया जाएगा। ट्रैफिक अलाउंस वगैरह है देने का इसमें प्रावधान किया गया है। ये तो एक जॉब रोल के हिसाब से, पोस्ट के हिसाब से ये होगा, ये सभी को नहीं मिलेगा इसमें, ठीक है। भाई किसकी कैसी तरह की पोस्ट है, कहाँ पर उसको खर्च है करना पड़ता है नहीं करना पड़ता उसके हिसाब से मिलेगा। लेकिन अगर किसी का खर्च होता है तो उसको मिलने का अधिकार है, तो वो अधिकार इसको इसमें दिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद अनुभव के आधार पर सैलरी बढ़ेगी। भाई जैसे जैसे समय बढ़ेगा तो आप लोगों की सैलरी भी बढ़ेगी। अब क्या है, अगर आप लोगों ने 10 साल भी किसी ठेकेदार के पास काम कर लिया है तो भी अगर आप 10 साल बाद करोगे तो हो सकता है सैलरी वही आपकी आठ हज़ार रुपये नौ हज़ार रुपये ही रही। लेकिन अगर आपका एक रिकॉर्ड बनता चले जाएगा एक डिपार्टमेंट के अंदर, उसी डिपार्टमेंट के थ्रू आपको लगना है, तो उस डिपार्टमेंट के अंदर उसको पता होगा, डिपार्टमेंट के पास पूरा रिकॉर्ड होगा कि इस कर्मचारी के पास इतना अनुभव है, ठीक है, और इस डिपार्टमेंट का है, तो आप लोगों की जो सैलरी है अनुभव के आधार पर समय समय पर इसमें बढ़ती रहेगी। इसके बाद नुकसान की भी कुछ बात कर लेते हैं, क्या कुछ इसके नुकसान हैं। सबसे बड़ा जो नुकसान है वो एक ही है, मुख्य बात तो कि इसमें पक्की नौकरियां कम निकलेंगी। जब सरकार को पता है सस्ते में काम चल रहा है तो पक्की नौकरियों पर कम ध्यान देकर कच्ची नौकरियों पर ज़्यादा बढ़ावा दिया जाएगा, जो कि एक बहुत बड़ा नुकसान इसका कह सकते हैं। लेकिन फिलहाल जो कर्मचारी काम कर रहे हैं उनकी सुविधा को देखते हुए देखिए, ठेकेदारी प्रथा हमेशा के लिए तो कभी ख़त्म होनी नहीं है। डिपार्टमेंट इतने हैं, पूरी नौकरियां कभी भरी नहीं जानी है, पक्की नौकरियां कभी भी कोई भी सरकार नहीं भर पाएगी इसको, ठीक है, कभी ना कभी खाली रहती ही है, ठीक है।
तो उन चीज़ों को देखते हुए तो अगर kache karmchari लगाने ही हैं तो कम से कम थोड़ा ढंग से लगाया जाए, उनको सुविधाओं के हिसाब से लगा जाए तो अच्छी बात है। लेकिन अगर सिर्फ kaushal rojgar nigam को ही बढ़ावा दे दिया गया तो नुकसान है पक्की नौकरियों का जो इंतज़ार करते बच्चे उनके लिए। इसके बाद सरकार सस्ते में काम चलाएगी, ये तो सिंपल सी बात है भाई, इसमें तो पंद्रह हज़ार, सोलह हज़ार, ज़्यादा से ज़्यादा बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार में काम चल जाएगा, ठीक है। और लेकिन अगर एक पक्का कर्मचारी लगता है तो उसमें सरकार को बहुत ज़्यादा खर्च करना पड़ता है। तो ये मुख्य मुख्य नुकसान है, लेकिन इसके फ़ायदे काफ़ी ज़्यादा हैं, ठीक है। अगर हम पक्की नौकरी से तुलना करें तो kaushal rojgar nigam बहुत नुकसानदायी है, लेकिन अगर एक कच्ची नौकरी, ठेकेदारी नौकरी जो हालात फिलहाल हैं, समय पर सैलरी ना मिल पाना, पूरी ना मिल पाना, इस तरह की जो परेशानियां हैं उनको देखते हुए kaushal rojgar nigam एक बहुत ही अच्छा मतलब कदम है, बहुत ही अच्छी पहल है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को समझ में आ गया होगा क्या कुछ फ़ायदे हैं और क्या कुछ नुकसान है। तो ये एक छोटी सी अपडेट आप लोगों के लिए थी। अगर आप भी चाहते हैं kaushal rojgar nigam से जुड़ी सभी प्रकार की खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.